मेरे बच्चों की तरह आपके बच्चे भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती होंगी जो नहीं खाते होंगे, है ना? ऐसा होता है कि हम बहुत सारी ऐसी चीज़ें बनाते हैं जो बच्चों को बिल्कुल पसंद नहीं आती, लेकिन हम माएँ क्या करते हैं, उसी में ट्विस्ट लाते हैं और बच्चों के लिए कुछ अलग तैयार करते हैं। तो कुछ तो ऐसी recipes हैं जो ट्विस्ट के साथ बनेंगी और बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी पसंद आएंगी। उसके साथ कुछ ऐसी recipes आज आपके साथ शेयर करूंगी जो इस चिलचिलाती धूप में, गर्मी में आपको रिफ्रेश कर देगी। तो चलिए देरी नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
हम सबको कई बार ये शिकायत रहती है कि हमारी जो भिंडी है वो बहुत स्टिकी बनती है, बहुत ज़्यादा चिपचिपी बनती है। तो अगर आप मेरी तरह से भिंडी बनाएंगे तो न सिर्फ वो Tasty बनेगी बल्कि चिपकेगी भी नहीं। तो देखिए इस तरह से उसे कट कर लेना है। और मैंने एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लिया है, सरसों का तेल मैंने लिया है। आप जो भी ऑयल खाते हैं आप वो ले सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने रफली चॉप किया है प्याज को। आप जितना मोटा मोटा सा काटेंगे टेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छा आता है। उसके साथ मैंने इसमें दो हरी मिर्च को भी ऐड कर दिया है। और देखिए इसके बाद इसे भुनना है, लेकिन इसको हमें बिल्कुल वैसा नहीं भुनना है जिस तरह से हम अपनी सब्जी के प्याज को भूनते हैं। अब एक अलग कटोरी में मैंने लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और देखिए उसके साथ साथ मैंने ये धनिया पाउडर इसकी दो चम्मच ली है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लिया है। और देखिए ये जितना भी मसाला था हल्का सा जब हमारे प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तो उसमें हमें इसको छोड़ देना है। अब जब मसाला बहुत अच्छे से हम भून लें तो उसके बाद जो भिंडी हमने कट करके रखी थी उन्हें इसमें ऐड कर देंगे और उसके साथ इसमें अब ट्विस्ट ऐड करना है। हम ऐड करेंगे इसमें दो चम्मच बेसन की। बेसन इसमें एक क्रिस्पीनेस भी लाता है, उसके साथ साथ टेस्ट भी लाता है। थोड़ी देर ढक देंगे क्योंकि चलाने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी। और देखिए बहुत कम टाइम लगता है और बहुत जल्दी हमारी भिंडी रेडी हो जाती है। उसके साथ जब भिंडी बिल्कुल रेडी हो जाए तो लास्ट में आप इसमें ऐड करिएगा आधा नींबू और इतनी ज़्यादा डिलीशियस बनती है। आप इसको पूरी के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ जैसे मर्जी चाहें वैसे खा सकते हैं। इस बार इस तरह की भिंडी बना के एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा और बताइएगा कि आप जो भिंडी बनाते थे या फिर ऐसे जो बनाते हैं इन दोनों में आपने क्या अंतर पाया। कई बार हमारा पनीर खाने का मन होता है लेकिन हमारे पास टाइम बहुत ज़्यादा नहीं होता, तो आज बनाएंगे इंस्टेंट पनीर। तो एक कढ़ाई में मैंने तेल लिया है, उसमें थोड़ी सी लौंग और थोड़ी सी काली मिर्च को ऐड करा है।
और देखिए जब ये बहुत अच्छे से हल्की सी कुरकुरी हो जाए तो उसमें ऐड करेंगे छोटा सा दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा, उसके साथ दो तीन तेज पत्ते, थोड़ा सा जीरा और थोड़े से रफली चॉप करे हुए प्याज। बहुत अच्छे से इन्हें भून लेना है। इस तरह से आप पनीर बनाएंगे ना तो बहुत जल्दी रेडी होता है। अब मैंने ये टमाटर की प्यूरी इसमें डाली है, आप चाहें तो नॉर्मल टमाटर को का जो पेस्ट होता है उसे भी डाल सकते हैं। मैं इसी तरह से प्यूरी को रेडी करके रख लेती हूँ। अब ये लहसुन और जो अदरक होता है उसका एक चम्मच भर के मैंने इसमें पेस्ट डाला है। अब थोड़ी सी शिमला मिर्च डाली है, थोड़ी सी क्या एक्चुअली एक छोटी सी शिमला मिर्च थी और जितनी शिमला मिर्च थी उतनी ही मैंने देखिए इसमें प्याज को ऐड करा है। दो तीन हरी मिर्च ऐड करी है, उसके साथ कलर के लिए थोड़ी सी मिर्च जो कश्मीरी लाल मिर्च होती है वो, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़े से जो बेसिक मसाले होते हैं यानी हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और उसके साथ ऐड करा है देखिए इसमें दो चम्मच भर के मैंने दही के। इतनी से ही मसाले से बहुत Tasty पनीर बन के रेडी हो जाता है। और थोड़ी सी ये मैंने घर का बना हुआ पनीर जो मैं मलाई वेस्ट से निकालती हूँ यानी घी जब बनाती हूँ उससे निकालती हूँ, आपके साथ मैंने इसको शेयर भी कर रखा है। और देखिए ग्रेवी के लिए इसमें डालें गर्म पानी, बहुत जल्दी बन के ये रेडी होता है और बहुत ही ज़्यादा Tasty भी लगता है। आप इसको एक बार ज़रूर से बनाइएगा, बहुत कम सामान से बनता है और जब आप इसको बनाएंगे तो आपके ये मुंह लग जाता है और आप इसे हमेशा बनाना पसंद करेंगे। लास्ट में आप इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर दीजिएगा और बस इंस्टेंट पनीर रेडी हो जाता है। हार्डली दस मिनट भी नहीं लगेंगे और आपका पनीर रेडी हो जाएगा।
जामुन एक ऐसा फल है जिसे हम सब पसंद नहीं करते, लेकिन इसकी बहुत सारी ऐसी recipes बनाई जा सकती हैं जो हम सबको बहुत पसंद आती हैं। तो चलिए वन बाय वन देखते हैं कि जामुन से हम कितनी recipes बना सकते हैं और इनके हमें क्या-क्या फ़ायदे हैं।
जामुन हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं, बेनिफिशियल होते हैं, लेकिन बच्चे नहीं खाते हैं तो मेरी कोशिश ये रहती है कि उन्हें अलग-अलग तरीके से मैं खिलाऊं। तो देखिए मैंने जामुन लिए हैं और इसके बीज को मुझे अलग करना था तो मुझे इस तरह से धीरे-धीरे कट के इनको अलग करना पड़ा। सारे जामुन को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया, बीज को अलग कर लिया है और उसका जो गूदा होता है उसको मैंने अलग कर लिया है। अब एक कटोरी जामुन ली है, उसे ब्लेंडर जार में मैंने डाला और देखिए उसके साथ मैंने बहुत सारे पुदीने के पत्ते डाले हैं, कुछ आइस क्यूब डाली हैं, उसमें थोड़ा सा हमने डाला है जो काला नमक होता है वो, और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम चीनी को ऐड करेंगे। पानी उतना ऐड करेंगे जितना आपको इसको लिक्विड ही बनाना है और उसके साथ अब इसे बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। शुरू में इसे बिल्कुल धीरे-धीरे चलाएंगे और जब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद इसे तेज़ स्पीड पे चलाएंगे और इसका एक बहुत अच्छा सा Tasty सा जूस बन के रेडी हो जाता है। इसे आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगता है, बच्चों को भी पसंद आएगा और बड़ों को भी पसंद आएगा। एक बार आप इसे पियेंगे तो इसके स्वाद को आप भूल नहीं पाएंगे। लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे नींबू। अगर आप नहीं नींबू को पसंद करते हैं तो आप स्किप कर दीजिएगा। और लीजिए हमारा डिलीशियस जामुन जूस रेडी हो गया है, जो बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल भी है, क्योंकि जो प्रिजर्वेटिव्स लगे हुए जूस हम बच्चों को पिलाते हैं, वो बच्चों के सेहत के लिए भी ख़राब होते हैं, उसके साथ साथ थोड़े कॉस्टली भी आते हैं। तो इन गर्मियों अपने बच्चों को कुछ सेहत भरा खिलाइए और ख़ुद भी सेहत भरा खाइए। अब आपके साथ एक ऐसी स्मूदी शेयर करूंगी जिसे अक्सर मैं गर्मियों में पीती हूँ। तो देखिए जामुन ली है और उसके साथ मैंने इसमें थोड़े से डाले हैं अलसी के बीज। आधी चम्मच मैंने इसमें दालचीनी का पाउडर डाला है और अलसी के बीज को मैंने रात को ही भिगो के छोड़ दिया था। दो चम्मच मैंने इसमें प्रोटीन पाउडर के डाले हैं जो हम सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। थोड़ा सा देखिए मैंने इसमें नींबू का रस डाला है और उसके साथ मैंने इसमें ऐड करा है थोड़ा सा बर्फ़ और उसके साथ जो भी ड्राई फ्रूट्स आप खाते हैं आप वो ऐड कर सकते हैं। मीठा मैंने इसमें नहीं डाला है, मैंने इसमें शहद डाला है मीठे की जगह। आप चाहें तो जो शुगर होती है उसे भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए लगभग आधा गिलास मैंने इसमें पानी डाला और इसे बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करते हुए ये थोड़ा सा दिक्कत करता है क्योंकि अलसी के बीज थोड़े से हार्ड होते हैं। उसके साथ नीचे इसमें मैंने डाले हैं जो जामुन होती है उसका पल्प और ऊपर से जो स्मूदी तैयार करी थी वो भर ली है। इसे आप पी के देखिएगा, ये आपको कई घंटों तक फुलफिल रखता है, एनर्जी से फुल रखता है। जो भी ड्राई फ्रूट्स आप खाते हैं उन्हें ऐड करिएगा, प्रोटीन की आपके अंदर कोई कमी नहीं होने देगा और पूरी गर्मियों आपको रिफ्रेश रखेगा। अपने बच्चों को भी खिलाइएगा, पिलाइएगा <laughs> और आप खुद भी पीजिएगा। बहुत सारे फ्लेवर की आइसक्रीम आपने खाई होगी, तो चलिए आज जामुन की आइसक्रीम खाते हैं। तो जामुन का पल्प लिया है, उसमें मैंने तीन चम्मच मिल्क पाउडर के ऐड करे हैं और तीन चम्मच मैंने इसमें डाली है चीनी की। उसके साथ इसे बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में मैंने पूरा मलाई वाला दो गिलास भर के दूध का लिया है और आप कैसा भी दूध ले सकते हैं, लेकिन इसको हमें बस पका के आधा कर लेना है। इसमें मैंने डाला है एक से डेढ़ चम्मच के आसपास रहा होगा ये कस्टर्ड पाउडर और बहुत बढ़िया से जब ये इसमें मिक्स हो जाए, दूध पक जाए तो इसे नीचे उतार लेंगे और ठंडा होने देंगे। अब देखिए कुछ ड्राई फ्रूट्स को मैंने पहले से कट करके रखा था, जैसे किशमिश, बादाम, काजू, इन्हें मैंने इसमें मिक्स कर लिया है। जो भी आप खाते हैं वो इसमें ऐड कर लीजिएगा। आप चाहें तो यहाँ food कलर भी डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाला। टेस्ट के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाला है और जो पेस्ट हमने पहले से पीस के रखा था उसे इसमें ऐड कर लेंगे।
बहुत ज़्यादा डिलीशियस ये आइसक्रीम बनती है। अब इसे ब्लेंड करने के लिए मैंने हैंड जो ब्लेंडर होता है उसका इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो विस्कर से भी इसे मिक्स कर सकते हैं। जब ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए तो किसी बॉक्स में, कंटेनर में हम इसको इस तरह से डाल लेंगे और रैप कर देंगे किसी सिल्वर फॉइल से या फिर प्लेट से। मैंने इसको गार्निश करा है, ये जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं उनसे। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। और देखिए, अब इसे कम से कम छः से सात घंटे के लिए हम डीप फ्रीज़र में छोड़ देंगे जमने के लिए। अब बहुत अच्छे से जब ये जम गई है तो मैंने इसे निकाल लिया है और अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ ये कितनी ज़्यादा टेस्टी बनी है और कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। परफेक्ट आइसक्रीम की सबसे अच्छी पहचान ये होती है कि जिस टाइम पे आप उसे कट करें तो वो स्मूथली कट हो जानी चाहिए। और देखिए एकदम स्मूथली ये कट भी हो रही है। आप इसे बना के देखिएगा और आप एक बार बनाएंगे तो इस बात की मैं गारंटी देती हूँ कि आप इसको बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो लीजिए, हमारी एकदम ठंडी ठंडी और टेस्टी आइसक्रीम रेडी है। न्यूट्री हम सब नहीं खाते, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं इग्नोर कर जाते हैं, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है। तो मैं क्या करती हूँ, अपने बच्चों को न्यूट्री खिलाने के अलग-अलग तरीके ढूंढ लेती हूँ। तो देखिए, एक कढ़ाई में मैंने यहाँ पे दालचीनी डाली है, थोड़ी सी लौंग डाली है, तेज़पत्ता डाला है, थोड़ा सा जीरा डाला है और तेल के साथ डाल के उसमें थोड़ा सा प्याज डाला है। अब मैंने इसमें टमाटर की प्यूरी डाल दी है जो मैंने पहले से बना के रखी थी और इसको भूनने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। उसके साथ इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाला और देखिए जो भी बेसिक मसाले होते हैं जैसे धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, नमक हुआ, हल्दी हुआ और हमारी लाल मिर्च के साथ साथ यानी जो कलर वाली लाल मिर्च होती है वो, उसे बहुत बढ़िया से भूनेंगे। इतना भूनेंगे कि इसका जो तेल है वो बिल्कुल अलग हो जाए। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें मैंने हरी मिर्च को ऐड कर लिया है और जो न्यूट्री पहले से भिगो के रखी थी देखिए उन्हें बहुत अच्छे से इसमें भूनेंगे। अब उसके बाद मैंने जो पत्ता गोभी होती है उसे थोड़ा सा मोटा मोटा सा मैंने चॉप करके रखा था, इसे इसमें ऐड कर देंगे और बिल्कुल भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती, बिल्कुल सिम करके आप छोड़ दीजिए, इसी में से ही पानी रिलीज़ होता रहता है और बहुत डिलीशियस ये सब्जी बन के रेडी होती है। और आप चाहें तो इसकी स्टफिंग को पराठे के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं इस तरह से, और पूरी भी आप स्टफ़ करके बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस भी बनती है। और इस तरह से जो प्रोटीन की कमी होती है, मेरी तरह जो पूरी तरह से वेजिटेरियन है उनके लिए जो प्रोटीन के सोर्सेज होते हैं वो न्यूट्री ही होती है। तो अपने बच्चों को भी खिलाइए और आप भी खाइए।
आज बच्चों ने ज़िद करी कि माँ आज आप हमारे लिए bread pizza बनाओ, तो मैंने सोचा बच्चों के लिए ही क्यों, बड़ों के लिए भी बनाया जाए। तो मैंने क्या करा कि एक कढ़ाई में थोड़ा सा मैंने लिया है बटर और एक साइड से ब्रेड को बहुत बढ़िया से सेक लेना है और इसको इतना सेकना है कि एकदम कुरकुरा हो जाए। तो देखिए इसी तरह से मैं क्या करूँगी कि एक साथ ही तीन से चार ब्रेड को सेक लूँगी। और आप चाहें तो यहाँ पर जो पिज़्ज़ा सॉस आता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप जो नॉर्मल सॉस आता है घर में, टमाटो केचप आता है, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे बहुत अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे इस तरह से कि ये इसके चारों कोनों में फैल जाए। उसके साथ देखिए मैंने थोड़ी सी वेजिटेबल को कट करके रखा था, जैसे मैंने प्याज को काटा था, उसके साथ शिमला मिर्च डाली है और देखिए थोड़े से मैंने टमाटर डाले हैं। आप यहाँ पे कॉर्न भी डाल सकते हैं और पनीर को भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए उसके साथ मेरे पास हमेशा चीज़ की कुछ वैरायटी हमेशा फ्रिज में रहती है क्योंकि बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो मैंने थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ लिया और इसे बहुत बढ़िया से मैंने एक बारीक वाले कद्दूकस से कस करके इसके ऊपर डाल लिया है। इसको बहुत बढ़िया से कवर कर लेंगे। जितना भी चीज़ आप खाते हैं, आपके बच्चे खाते हैं, उसके हिसाब से आप इसको कवर करिए। और बिना अवन के, बिना एक्स्ट्रा खर्च के घर में bread pizza बनाइए कभी भी जब आपका दिल करे। अब बढ़िया से इसे कवर कर लिया और ऊपर से मैंने इसमें थोड़ा सा ऑर्गेनो डाला है। और देखिए अब हम इसे क्या करेंगे, बेक करेंगे। बेक करने के लिए मैंने एक कढ़ाई में फिर से थोड़ा सा डाला है बटर और गैस को बिल्कुल सिम करके छोड़ दिया है। अब ढक के छोड़ देंगे लगभग दो मिनट के लिए, लेकिन बस ध्यान ये रखना है कि गैस को आपको बिल्कुल सिम करना है ताकि बिल्कुल जले ना। और लीजिए हमारे एकदम tasty tasty bread pizza ready हैं। बहुत जल्दी बन के रेडी होते हैं और बच्चों को बहुत पसंद आते हैं।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जो दोस्त चैनल पर पहली बार आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। अगर आपने मुझे अभी तक Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो नीचे लिंक है, जाइए और जल्दी से फॉलो कर लीजिए। फिर मुलाकात होगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.